हाँ जी, नमस्कार, जय हिंद। आप सभी का RAJASTHAN CLASSES के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर बहुत बहुत वेलकम है। दोस्तों ये सेट, रीट और, अ, एलडीसी एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट ये क्लास होने वाली है। परीक्षा में यहाँ से प्रश्न जरूर देखने को मिलेंगे। rajasthan gk की स्पेशल क्लास है, मैं आपके लिए थोड़ा सुपरफास्ट करूंगा, तो आपसे निवेदन आप इस क्लास के आखिर तक जुड़े रहेंगे। लेकिन उससे पहले एक मिनट आपका मैं लेना चाहूँगा, क्योंकि देखो, देखो सबसे पहले तो मैं आपको ये अवगत करा देता हूँ कि अपना, अ, RAJASTHAN CLASSES वेबसाइट है, ठीक है, वेबसाइट पर फ्री पीडीएफ उपलब्ध करवाई जा रही है। तो फ्री पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहो तो गूगल में आपको टाइप करना है RAJASTHAN CLASSES, तो आपको फ्री पीडीएफ मिलेगी। लेकिन आप चाहते हैं कि हमें सर सबसे महत्वपूर्ण, वहाँ पे तो देखो मिक्स क्वेश्चंस, मिक्स पीडीएफ मिलेगी, लेकिन आप लोग चाहते हैं कि सर हमें जो है व्यवस्थित तरीके से हमें चाहिए, तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ rajasthan gk और इंडिया जीके के सबसे महत्वपूर्ण जीके के क्वेश्चन जो मैंने आपको हर बार बताता हूँ लास्ट टाइम में कि ये ये पढ़ना चाहिए, वही पीडीएफ नोट्स आपको 49 रुपीज़ में ऐप में उपलब्ध करवाई गई है। ऐप दोस्तों ये है राजस्थान 360। अभी तक आप में से किसी भाई बहन ने ऐप को इंस्टॉल नहीं किया है तो ज़रूर करना। प्ले स्टोर में जाना होगा आपको, प्ले स्टोर में जाकर आप राजस्थान 360 लिखते हैं तो आपको अपना ऐप है जो मिल जाएगा दोस्तों, ठीक है। प्रश्न दोस्तों जरूर छपेंगे यहाँ पर, जो मैंने पीडीएफ दी है ना आपको, हर पीडीएफ में से 2-3 प्रश्न आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे, तो इससे महत्वपूर्ण बात आपके लिए क्या हो सकती है बताओ। जरूर इसको लीजिएगा दोस्तों 49 में ओनली, ठीक है। अ, अभी तक आपके लिए 11 पीडीएफ अपलोड हो चुकी है इसमें, ठीक है। आप जरूर देखना, इस प्रकार का ये आपको, अ, वहाँ पे मिल जाएगा राजस्थान 360 ऐप को डाउनलोड करोगे तो। और भी बात है टेस्ट सीरीज की दोस्तों, 8, 7, 8 या 10 तक जो है टेस्ट आपको मिल जाएंगे मात्र 50 रुपये में। ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा आपको राजस्थान 360। वहाँ पर दोस्तों एक बार आप डाउनलोड जरूर करना ऐप को, उसमें सब कुछ मिक्सअप आपको दे रखा है, जो भी आपको चाहिए, आपको बेस्ट लगे। अ, 20 रुपये से पीडीएफ नोट्स शुरुआत है, 20 रुपये से मात्र, और ज़्यादा से ज़्यादा 50 रुपये, इससे ज़्यादा ही नहीं है ना। तो वो बात यहाँ पे नहीं है 300, 400, 500, 1000 रुपये वाली, बिल्कुल मात्र ना मात्र फी में है। दोस्तों आज का पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, राजस्थान ऊर्जा विकास निगम लिमिटेड आरयूवीएनएल का गठन जो है ना ये कब हुआ था? तो दोस्तों याद रखना 4 दिसंबर को हुआ था, 4 दिसंबर 2015 को हुआ था प्यारे दोस्तों, यानी ऑप्शन डी आप सभी का लॉक हो जाएगा फिलहाल के लिए। अगला सवाल है, वो समूह कौन सा है जिसमें सभी किले अलवर जिले में अवस्थित है? यानी कि इनमें से वो कौन-कौन से जो किले हैं वो सारे अलवर में ही हैं। देखो बात करें बाला किला अलवर में है, कांकनवाड़ी भी अलवर में है, लेकिन बीना देसर अलवर में नहीं है। बाला कांकनवाड़ी लेकिन नीमराना, हाँ हाँ बिल्कुल यहाँ पे है जो ऑप्शन भी आपका सही जवाब होगा कि ये तीनों के तीनों किले कहाँ पे आपके अलवर में स्थित है। अगला सवाल देखिए दोस्तों क्या कह रहा है कि अंग्रेजों ने भरतपुर शासक महाराजा रणजीत सिंह से संधि कब की थी? तो आपका राइट आंसर जो है क्या होगा, जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या होगा। आपका आंसर आना चाहिए अप्रैल 1803 होगा सर, अप्रैल 1803 यानी ऑप्शन सी आपका लॉक होगा। और अगला सवाल देखिए, पावर पैक योजना का संबंध है। देखिए दोस्तों पावर पैक योजना का संबंध है अणु ऊर्जा से, पवन ऊर्जा से, सौर ऊर्जा से या ताप ऊर्जा से। तो याद रखना सौर ऊर्जा आपका लॉक हो जाएगा, ऑप्शन सी को लॉक करेंगे। ठीक है, अच्छा सवाल है दोस्तों। और अगला सवाल क्या कह रहा है कि स्वतंत्रता के समय जैसलमेर के महाराजा कौन थे? दोस्तों स्वतंत्रता यानी कि 1947 के समय की बात है और उस समय यहाँ के जो थे ना वो थे जवाहर सिंह। दोस्तों आप सभी को पता होगा जवाहर सिंह के समय ही आ, जो है ना अपने सागरमल गोपा की मृत्यु हुई थी, आपको याद होना चाहिए। ऑप्शन सी आपका लॉक होगा जो अप्रैल 1946 में हुई थी। ठीक है, किसकी मृत्यु? सागरमल गोपा की। अगला सवाल है, जैविक खेती की नीति लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है दोस्तों? तो याद रखना हमारा राजस्थान है, ऑप्शन डी आपका सही कथन है। और अगला सवाल देखो क्या कह रहा है। अगला सवाल है, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? ये सवाल हमने कई बार पढ़ा भी है। तो वंश भास्कर, सूर्यमल मिश्रण बिल्कुल सही बात है। एकलिंग महामत्य कान्हा व्यास बिल्कुल सही है। द्वार द्वीपिका गोविंद ने लिखा दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन कलानिधि मंडन ने नहीं लिखा, कलानिधि तो गोविंद ने लिखा था दोस्तों। ठीक है, तो ऑप्शन डी आप सभी का सत्य कथन होगा। अगला सवाल है, देशी रियासतों को सार्वजनिक हित में कौन से विषय जो भारत संघ को सौंपने थे? तो प्यारे दोस्तों रक्षा भी है, संचार भी है, विदेशी भी है, यानी उपरोक्त सभी को लॉक करेंगे और इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा उपरोक्त सभी, यानी कि ऑप्शन डी आपका लॉक होगा। बड़ा शानदार सवाल है। और अगला सवाल देखिए, साकर खान को 2012 में किस लोकवाद्य में प्रवीणता के लिए पद्मश्री से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों कामायचा के ये जो है क्या है, कलाकार है कामायचा बजाने के। कमायचा के मतलब बड़े प्रतिपादक के रूप में इनको माना जाता है, पद्मश्री इनको भारत सरकार ने दिया था। ऑप्शन ए आपका लॉक होगा दोस्तों। अगला सवाल देखो, राजस्थान अक्षय ऊर्जा निगम की स्थापना कब की गई? दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, 9 अगस्त की बात है और 9 अगस्त उन्नीस दो हज़ार तीन, सॉरी उन्नीस सौ का ऑप्शन में नहीं है, तो 9 अगस्त 2003 आपका लॉक हो जाएगा। ऑप्शन सी को आपने चुना है, बिल्कुल आपका सही आंसर है।
देखिए दोस्तों, बावड़ी दरवाजा, होली दरवाजा, रावण दरवाजा और पिहाला दरवाजा, ये कौन से दुर्ग के दरवाजे हैं, ये आपसे सवाल किया जा रहा है। राइट आंसर आप सभी का होगा चौमू का किला जो है ना दोस्तों, कहाँ पर पड़ता है चौमू का किला? चौमू का किला आपके जयपुर में है, जिसको चौमुहागढ़ के नाम से भी जाना जाता है, तो धाराधारगढ़ के नाम से भी इसको जाना जाता है। याद रखना दोस्तों, ऑप्शन सी आपका सही कथन होगा। निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? इनमें से कौन सा जो है सुमेलित नहीं है? ऑप्शन बी आपका लॉक हो जाएगा दोस्तों, बाड़ी का युद्ध। बाड़ी का युद्ध जो है ना ये सुमेलित नहीं है, क्योंकि हल्दीघाटी युद्ध बिल्कुल सही है। बाड़ी का युद्ध यहाँ पे आपका 1518 में हुआ था, इसीलिए सुमेलित नहीं है। गागरोन का युद्ध 1519 सही है, बयाना का युद्ध 1527 सही है। तो हम बात करें ऑप्शन बी आपका राइट होगा, असुमेलित था इसीलिए। और अगला सवाल देखिए, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? देखिए दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? हम बात करें तो महाराणा सांगा की मृत्यु मांडलगढ़ में, ये गलत बात है दोस्तों, कालपी में इनकी मृत्यु हुई थी, कालपी फिलहाल मध्य प्रदेश में पड़ता है। महाराणा सांगा का स्मारक बसवा में है, और बसवा कहाँ पर है दोस्तों? बूंदी में है, जयपुर में है, या फिर अन्य जगह पर है, कहाँ पर है, दौसा में है, वो आपको बताना है। महाराणा सांगा का दाह संस्कार मांडलगढ़ में हुआ, बिल्कुल सही है। महाराणा सांगा की छतरी मांडलगढ़ में सही है, लेकिन सुमिलित नहीं है, वो है दोस्तों कालपी, यानी मांडलगढ़ में इनकी मृत्यु नहीं बल्कि कालपी में इनकी मृत्यु हुई थी। अगला सवाल है, देश व राज्य का पहला थर्मल आर्ट विश्वविद्यालय कौन से जिले में बना? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? उदयपुर में बना, यानी ऑप्शन डी आपका सत्य कथन होगा। और फॉरेस्ट स्कूल अभी अभी जो बना है वो भी इसी जिले में बना है दोस्तों, याद रखना। जला नामक गीत जो है ना स्त्रियों द्वारा गाया जाता है दोस्तों, और ये गीत जो है ना जला नामक गीत स्त्रियों द्वारा गाया जाता है। कुआ पूजन के समय, जल झूलनी एकादशी के अवसर पर, वर की बारात का डेरा देखने जाने पर, या तीन तीज पूजन के अवसर पर। तो दोस्तों वर की बारात का डेरा देखने जाने पर, यानी ऑप्शन सी आपका लॉक होगा। बेहद ही शानदार सवाल है। और अगला सवाल देखिए, कौन सी पंचवर्षीय योजना में ऊर्जा को ऊर्जा को सर्वोच्च प्राथमिकता दी गई? कौन सी पंचवर्षीय योजना में ऊर्जा को सर्वोच्च प्राथमिकता दी गई? तो दोस्तों बारहवीं पंचवर्षीय योजना, यानी ऑप्शन डी आपका सही जवाब होगा। 2012 से लेकर 2017 तक जो चली थी और आखिरी पंचवर्षीय योजना। अध्यक्ष कौन थे? बोले सर मनमोहन सिंह जी थे। अगला सवाल देखो, अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? देखिए दोस्तों इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है? हल्दीघाटी युद्ध के उपनाम, गोगुंदा का युद्ध बदायूनी, देखो खमनोर का युद्ध अबुल फजल। देखो याद करने का मैंने आपको कई बार बताया कि बदायूनी, गोगुंदा, दा बदायूनी, ठीक है, ऐसे याद रखोगे। खमनोर का युद्ध अबुल फजल, खमनोर का युद्ध अबुल फजल ने कहा था।
हम्म, इसमें आपको कुछ भी याद रखने जैसा ऐसा कुछ नहीं है, खमनोर का युद्ध, ठीक है, इसको छोड़ देते हैं। मेवाड़ का थर्मोपोली कर्नल जेम्स टॉड ने कहा था, तो आपको ये याद रखना थर्मोपोली कैसा शब्द है दोस्तों, इंग्लिश वर्ड है, तो ये टॉड ही कह सकता, बाकी कौन कहेगा, तो दोनों आप ऐसे याद रखेंगे। तीसरा ऐसे याद रहना ही रहना है आपको, ये अक्सर तीन ही पूछे जाते ज़्यादातर। बादशाह का बाग का, बादशाह बाग का युद्ध जो है ना मुहणोत नैणसी ने कहा था, इसमें कोई शक नहीं है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर जो है ना ये ऑप्शन डी होगा, मुहणोत नैणसी ने नहीं कहा था, सॉरी मैंने आपको बता दिया कि मुहणोत नैणसी ने कहा था, नहीं गलत बात है। बादशाह बाग का युद्ध जो है ना ये कहा था, आ, मैं आपको बताऊं श्री आशीर्वादी, श्री आशीर्वादी लाल ने कहा था, याद रखना दोस्तों। अगला सवाल है कि जैव उर्वरक का प्रथम कारखाना कौन से जिले में स्थापित किया गया? तो जैव उर्वरक का पहला कारखाना कौन से जिले में दोस्तों? भरतपुर में ये खोला गया, याद रखना, आपका ऑप्शन बी होगा सही आंसर। केसरोली दुर्ग का निर्माण किस राजवंश के शासकों ने करवाया था दोस्तों? वर्तमान में ये हेरिटेज होटल है, है ना, राइट आंसर हो जाएगा यादव शासकों ने करवाया था। बिल्कुल इंपॉर्टेंट सवाल है दोस्तों, आपने इसको लॉक कराया ना तो बिल्कुल ठीक है, नहीं तो ये ठीक नहीं रहेगा, लॉक जरूर कर लेना। अगला सवाल है, राज्य में वनों की कमी का प्रमुख कारण क्या है? जलवायु परिवर्तन, मिट्टी का कटाव, अत्यधिक मात्रा में खनन या ईंधन के लिए लकड़ी काटा जाना। दोस्तों राज्य में वनों की कमी का प्रमुख कारण तो हम यही कह सकते हैं, ईंधन के लिए लकड़ी का काटा जाना, यानी ऑप्शन डी आपका सही जवाब होगा। निम्न में ऐसे कौन सा सुमेलित नहीं है? देखो भूला बिसरा राजा राव चंद्रसेन को कहा जाता है, बिल्कुल कहा जाता है। हशमत वाला राजा राव जोधा को नहीं कहा जाता, मालदेव को कहा जाता है दोस्तों। किसको? मालदेव को कहा जाता है। प्रताप का अग्रगामी राव चंद्रसेन बिल्कुल सही है, सन्यासी राजा मान सिंह को कहा जाता है। तो दोस्तों ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल इंपॉर्टेंट और शानदार सवाल था। और अगला सवाल देखो, भारत में पंचायती राज व्यवस्था का शुभारंभ राजस्थान के किस गांव से किया गया? तो याद रखना नागौर गांव, नागौर के बगदरी गांव से किया गया दोस्तों, ऑप्शन बी। कब की बात है? 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसाठ की बात है दोस्तों, जवाहरलाल नेहरू के द्वारा उद्घाटन किया गया था। और अगला सवाल है, होलार राजस्थानी लोकगीत में जो के अवसर पर गाए जाते हैं। देखिए दोस्तों याद रखना, होलार राजस्थानी लोकगीत में जो के अवसर पर गाए जाते हैं, है ना, तो होलार राजस्थानी लोकगीत में जो के अवसर पर गाए जाते हैं, यानी कि होलार लोकगीत जो है ना किसके अवसर पर गाए जाते हैं? तो याद रखना शिशु के जन्म के समय, ऑप्शन बी आपका सही जवाब होगा। पुत्र जन्मोत्सव के समय जो है, पुत्र जन्मोत्सव के समय गाया जाने वाला गीत है। अगला सवाल देखिए, गेहूं से संबंधित गलत क्या है? देखिए दोस्तों गेहूं से संबंधित गलत क्या है?
सर्वाधिक उत्पादन की बात करें, सर्वाधिक उत्पादन की बात करें तो हनुमानगढ़ में इसका उत्पादन होता है, बिल्कुल ठीक बात है। सर्वाधिक क्षेत्रफल के हिसाब से गंगानगर, बिल्कुल ठीक बात है। उपयुक्त मिट्टी इसकी जलोढ़ नहीं होती, इसकी दोमट मिट्टी इसके लिए उपयुक्त मानी जाती है, मतलब सर्वश्रेष्ठ मानी जाती है गेहूं के लिए। तो यहाँ पे हम ये कह सकते हैं ऑप्शन सी आपका गलत था, असुमेलित था। अगला सवाल है, अति आर्द्र जलवायु प्रदेश के अंतर्गत कौन से जिले आते हैं? अति आर्द्र जलवायु प्रदेश के अंतर्गत कौन से जिले आते हैं दोस्तों? तो ऑप्शन बी आपका लॉक हो जाएगा, झालावाड़ और बांसवाड़ा को लॉक करेंगे, झालावाड़ और बांसवाड़ा को। ऑप्शन बी आपका सही जवाब होगा। बिल्कुल शानदार सवाल था। और अगला सवाल देखो, अगला सवाल है, निम्न में से गलत कथन आपको चुनना है। जी हाँ, क्या बात है। देखो, केंद्रीय ऊन विकास बोर्ड संस्थान जोधपुर में है, बिल्कुल सही बात है। भेड़ प्रजनन फार्म फतेहपुर में है, बिल्कुल ठीक है। केंद्रीय भेड़ और ऊन अनुसंधान संस्थान अविका नगर टोंक में है, ये भी सही है। भेड़ ऊन शिक्षण संस्थान जो है ना ये जैसलमेर में नहीं बल्कि ये आपका जोधपुर में, ठीक है। ऑप्शन डी आपका सही जवाब होगा। अगला सवाल देखिए दोस्तों, नर्तन निर्णय जैसे प्रसिद्ध संगीत ग्रंथों के रचयिता जो है ना इनमें से कौन है? तो ये आपको बताना था और राइट आंसर आपका ए होगा। कई बार ये सवाल हम लोगों ने पढ़ा है। पुंडरीक विठल को लॉक करेंगे, किसको? पुंडरीक विठल को। ऑप्शन ए आप सभी का सही कथन होगा। अगला सवाल है, नागौर के शासक अमर सिंह राठौड़ तथा बीकानेर के राजा कर्ण सिंह के बीच कौन सा युद्ध हुआ? बताइए दोस्तों, नागौर के शासक अमर सिंह राठौड़ तथा बीकानेर के राजा कर्ण सिंह के बीच में कौन सा युद्ध हुआ? तो मतीरेरी राड, मतीरेरी राड नामक युद्ध हुआ दोस्तों, ऑप्शन डी। और ये युद्ध 1644 ईस्वी में हुआ था, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल को देखते हैं। अगला सवाल देखिए, बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू से अभिप्राय क्या है, ये आपको बताना है। बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू से क्या अभिप्राय है? तो दोस्तों याद रखना, शुष्क उष्णकटिबंधीय मरुस्थल होगा आपका ऑप्शन बी है जो सही जवाब होगा। हम बात करें यहाँ पर जोधपुर, बाड़मेर, जैसलमेर, बीकानेर, गंगानगर, चूरू, हनुमानगढ़, ये सारे जो जिले आते हैं मरुस्थल वाले, याद रखना, ठीक है। अगला सवाल है, अंग्रेजों के आक्रमण पर चूरू के किले ने चांदी के गोले दागे थे। जी हाँ, बिल्कुल आपने सही चुना है। देखिए मतलब कि इसमें से कौन सा आपने ऑप्शन चुन लिया है वो मैं आपको बता रहा हूँ। बाकी जो आप यहाँ पर जो पढ़ रहे हैं ना ये भी बिल्कुल ठीक पढ़ रहे हैं। ऑप्शन ए आपका सही जवाब होगा। 1814 की बात है। शिव सिंह यहाँ के उस समय ठाकुर थे और इन ठाकुर साहब ने गोले बरसा दिए थे। यहाँ पर आक्रमण किया था बीकानेर की सेना ने, बीकानेर और अंग्रेजों ने साथ में मिलकर सेना यहाँ पर आक्रमण किया था दोस्तों। अगला सवाल है, पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है। देखो बावन युद्धों का विजेता मालदेव को कहा जाता है, कोई दिक्कत नहीं, बिल्कुल कहा जाता है। चौसठ युद्धों का विजेता पजवन को कहा जाता है। दोस्तों यहाँ पर जो है ना थोड़ा सा इसको आप हटा दीजिएगा, मैं ठीक से आपके लिए क्वेश्चन लेकर आ जाऊंगा। सौ युद्धों का विजेता मालदेव को कहा जाता है।
आ, देखो सौ युद्धों का भी विजेता मालदेव को कहा जाता है, याद रखना। तो इनमें से कोई गलत है ही नहीं, आ, लेकिन बी को आपको हटाना पड़ेगा क्योंकि बी का मैं आपको अलग से किसी क्वेश्चन में लेकर आऊंगा, ठीक है। अगला सवाल है, निम्न में से असत्य कथन आपको चुनना है। बताइए दोस्तों असत्य कथन कौन सा है? रघुनाथ नदी जो है ना, रघुनाथगढ़ नदी सीकर में बहती है, बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं। कसावती नदी सीकर में ये भी प्रवाहित होती है, कोई दिक्कत नहीं। कृष्णावती नदी भी सीकर में प्रवाहित होती है, लेकिन ईज नदी सीकर में नहीं बल्कि चित्तौड़गढ़ में प्रवाहित होती है, ये है ना चित्तौड़गढ़ में, याद रखना दोस्तों, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल को देखते हैं। मधुमती किसकी पत्रिका है? बताइए दोस्तों, मधुमती जो है ना ये किसकी पत्रिका है, ये आपसे सवाल किया जा रहा है। तो राइट आंसर आप सभी का होना चाहिए। बोले सर आ, ये मधुमती जो है ना ये राजस्थान साहित्य अकादमी की है, और राजस्थान साहित्य अकादमी कहाँ पर है? उदयपुर में स्थित है। कहाँ पर है? उदयपुर में। राजस्थान भाषा साहित्य अकादमी कहाँ पर है दोस्तों? ये आपके बीकानेर में है, ठीक है। कहाँ पर है? बीकानेर में। राजस्थान सिंधी अकादमी कहाँ पर है? ये आपके जयपुर में। मैंने आपको कई बार बताया कि जो भाषाई अकादमी है ना ये लगभग जयपुर में ही देखने को मिलती है आपको। पंडित जसराज का संबंध जो है ना दोस्तों ये कौन से घराने से है? मेवाती घराने से, जयपुर घराने से, डागर घराने से या अतरौली घराने से? तो याद रखना मेवाती घराने से संबंध है। पंडित जसराज का संबंध किससे है? मेवाती घराने से। मेवाती घराना कहाँ पर है? अलवर भरतपुर साइड में। अगला सवाल देखो, बीकानेर के शासक ने बाबर के पुत्र और लाहौर के शासक कामरान को युद्ध में पराजित किया था। बाबर के पुत्र व लाहौर के शासक कामरान को, वही बाबर का पुत्र था, वही लाहौर का शासक था जिसका नाम था दोस्तों कामरान, और कामरान को राव जैतसी ने हराया था। ये बात है 1534 की, इंपॉर्टेंट सवाल है दोस्तों, ठीक है। और ये वर्णन हमें कहाँ पर मिलता है? बिट्ठू सूजा ने एक लिखा था, छंद लिखा था, जैत सिरो छंद, जैत सिरो छंद, उसमें हमें ये जानकारी मिलती है प्यारे साथियों। अगला सवाल कह रहा है, प्रताप के घोड़े चित्त का चबूतरा किस स्थान पर बना हुआ है? बताइए बताइए दोस्तों, प्रताप के घोड़े जिनका नाम था चेतक, चेतक का चबूतरा जो है ना कौन से स्थान पर बना हुआ है? तो बलीचा गांव में बना हुआ है, और बलीचा में चेतक ने अंतिम सांस ली थी, याद रखना दोस्तों, जो नाला डाक कर लिया था। अगला सवाल है, कांटेदार झाड़ियां और घास की प्रधानता किस जलवायु प्रदेश की विशेषता है? और ऐसा सवाल आपको अक्सर कई एग्जाम में पूछा भी गया है। ऑप्शन बी अर्ध शुष्क जलवायु प्रदेश को लॉक करेंगे, जिसके अंतर्गत जो है आक है, खेजड़ी है, है ना, ये रोहिड़ा वगैरह है, कंटीली झाड़ियां है। ओके दोस्तों, चलो बिल्कुल सही है सर, सही आंसर है। और अगला सवाल है, लक्ष्मणगढ़ दुर्ग किस पहाड़ी पर बना हुआ है? बताइए दोस्तों।
लक्ष्मणगढ़ दुर्ग किस पहाड़ी पर बना हुआ है? तो लक्ष्मणगढ़ आपके हल्देश्वर नहीं बल्कि बेड़ नामक पहाड़ी पर बना हुआ है। कौन से? बेड़। ये लक्ष्मणगढ़ दुर्ग कहाँ पर है? बोले सर सीकर में स्थित है। और आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल को देखते हैं। अगला सवाल है कि निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? इनमें से कौन सा जो है सुमेलित नहीं है? जसवंत विलास, जसवंत सिंह ने लिखा क्या दोस्तों? नहीं साहब, ऑप्शन ए जो है ना यही सुमेलित नहीं है। दलपत मिश्र ने लिखा। ये किसने? दलपत मिश्र ने लिखा। रामचरित कथा नरहरिदास ने लिखा। राव जयसिरो चंद अभी पढ़ा बिट्ठू सूजा ने लिखा। रूठी रानी केसरी सिंह बारहठ ने लिखा। कोई दिक्कत नहीं, ऑप्शन ए आपका सही जवाब होगा यहाँ पे। अगला सवाल देखिए दोस्तों, निम्न में से असंगत क्या है? निम्नलिखित में से असंगत क्या है दोस्तों? देखो निम्न में से असंगत क्या है? जलप्रपात जिला, भीमलत प्रपात जो है ना बूंदी दे रखा है, मेनाल जलप्रपात भीलवाड़ा दे रखा है, दमोह जलप्रपात करौली दे रखा है, चूलिया जलप्रपात चित्तौड़ दे रखा है। तो हम ऐसा करेंगे, दमोह जलप्रपात को लॉक करते हैं सीधा, है ना। दमोह जलप्रपात करौली में नहीं बल्कि धौलपुर में है। सर है तो पास में, है पास में, लेकिन फिर भी धौलपुर में, याद रखना। अगला सवाल देखिए दोस्तों, बाकी का भी याद रखना है आपको। अगला सवाल कह रहा है कि भीलों का प्रसिद्ध लोकगीत जिसे स्त्री पुरुष साथ मिलकर गाते हैं वह लोकगीत कौन सा है? तो दोस्तों वो लोकगीत है हम सीडो। कौन सा है? हम सीडो लोकगीत है, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। और अगला सवाल है कनाट बांध किस झील पर बना हुआ है? देखिए दोस्तों कनाट बांध किस झील पर बना हुआ है? तो ये आपकी फतेह सागर झील पर बना हुआ है। कौन सी? फतेह सागर झील पर बना हुआ है कनाट सागर बांध। याद रखना दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है। और इसका जो है ना, चलो आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल को देखते हैं। और ये सवाल सबसे महत्वपूर्ण है, जहां से एक सवाल जरूर बन सकता है, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है। महाराणा मेवाड़ फाउंडेशन पुरस्कार, महाराणा प्रताप पुरस्कार खेल क्षेत्र में दिया जाता है, बिल्कुल सही बात है दोस्तों। और हल्दी घाटी पुरस्कार शहीदी के क्षेत्र में नहीं बल्कि पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है, पत्रकारिता। उदय सिंह पुरस्कार पर्यावरण क्षेत्र में सही है, पन्नादाय पुरस्कार बलिदान के क्षेत्र में सही है। तो ऑप्शन बी आपका सही सुमेलित होगा। और ये आपका आखिरी सवाल जिसका आंसर आपको बाहर आके कमेंट सेक्शन में देना है दोस्तों। दमदमा पहाड़ी पर बना दुर्ग कौन सा है? थोड़ा आ, हार्ड हो जाएगा क्या? चलो कोई बात नहीं, हम बात करेंगे इस पर दोस्तों। ऑप्शन ए है जो राइट आंसर होगा, बयाना दुर्ग। बयाना दुर्ग आपके लिए कहां पर? ये बयाना दुर्ग भरतपुर में, याद रखना। विजयपाल ने इसका निर्माण करवाया था, ग्यारहवीं सदी में करवाया था। अभी आपका आखिरी सवाल, देश की पहली खजूर पौधशाला कौन से जिले में लगाई गई? इसका आंसर तो आपको देना ही पड़ेगा मेरे भाई, है ना, जरूर से जरूर इसका आंसर आप लोग देंगे। खैर ऑप्शन ए आपका लॉक हो जाएगा यहाँ पे, जोधपुर है दोस्तों, ठीक है। ऑप्शन ए आपका सही जवाब होगा, जोधपुर है। इसका भी आंसर हम यहाँ पर नहीं देंगे।
चलो इसका आप लोग आंसर बता दो मुझे, राजस्थान में मत्स्य संघ का विलय कब करवाया गया? दोस्तों इसका आंसर कमेंट सेक्शन में जरूर बताना प्लीज, आप सभी से रिक्वेस्ट है। ठीक है, राजस्थान में मत्स्य संघ का विलय कब हुआ, ऐसा मैं आपसे सवाल कह रहा हूं, इसका आंसर आप जरूर बताएंगे। और आगे बात आएगी आपकी किस पर, आगे बात आएगी ऐप पर दोस्तों कि सर ये सेट 10+2 एग्जाम के लिए ये सिलेक्शन वाला जीके कैसे डाउनलोड करें। मैंने आपको बताया राजस्थान 360 आप टाइप करोगे ना प्ले स्टोर में जाकर राजस्थान 360, या फिर आप देखो मैं आपको क्या ही बताऊं, लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है तो आप वहां से भी जा सकते हैं। राजस्थान 360 टाइप करोगे, वहां पर आपको पेड कोर्स पर आपको क्लिक करना है, या फिर आप CET Test Series लेना चाहो तो टेस्ट सीरीज पर क्लिक करना, और आप पेड कोर्स लेना चाहो तो ये पेड कोर्स पर क्लिक करना पड़ेगा अगर जीके वगैरह आपको चाहिए तो। ठीक है दोस्तों, ज़रूर से ज़रूर इसको लेना। 49 रुपीज़ मैं आपको बताऊं क्या आता है उस पर बहुत सारा मेहनत भी लगती है, लेकिन आपके लिए है ना पूरा टाइम जो ज़ाया हो रहा है फिलहाल आपके ऊपर हो रहा है, आप सभी के लिए। और टेस्ट सीरीज़ दोस्तों मात्र 50 रुपीज़ में ये दी जा रही है, तो आप 360 राजस्थान 360 ऐप को ज़रूर इंस्टॉल करना और देखना। दोस्तों टाइम बहुत कम है, जल्दी कर लेना, एनरोल करना और टेस्ट देना शुरू करना। टेस्ट लो या फिर आप पीडीएफ लो, जो आपको बेहतरीन लगे वो ज़रूर लेना एक बार, है ना। आप सभी का दिल से बहुत बहुत शुक्रिया, ऑल the best.